तो आज शेयर करूँगा मैं आपके साथ में मिक्स मीट फ्राई राइस का रेसिपी। इसको हम लोग होटल और रेस्टोरेंट में किस तरीके से बताते हैं, बनाते हैं, तो वही मैं आज आपके साथ में शेयर करने वाला हूँ। आप इसको घर पर बिल्कुल आसानी से बना सकते हो। तो ज़्यादा समय न लेते हुए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। तो सबसे पहले हमारा जो है वही है कि हमें सबसे पहले जो है पैन को सेट करना है। अगर आप नॉन स्टिक में बना रहे हो तो बड़े आसानी से बन जाता है। उसके बाद जो है हमें एग को इस तरीके से बना लेना है, मतलब ऑमलेट टाइप का। तो इसके बाद जो है हम इसको इस तरीके से पलट लेंगे और बस इसके बाद जो है हम इसको इसमें से निकाल लेंगे थोड़ा सा टॉस करके जो, तो ये हमने निकाल दिया है। उसके बाद जो है हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल और इसको हमें थोड़ा सा गरम कर लेना है हाई फ्लेम में। तो ये गरम हो चुका है। उसके बाद हमें इसमें कटिंग डालना है इस तरीके से। इसमें जो है चिकन है, गाजर है, बीन्स है, पत्ता गोभी है, प्याज है। तो इसको हमें मिक्स कर लेना है इस तरीके से। मतलब इसमें वेजिटेबल भी और चिकन भी है, मिक्स है। तो आप अपने अकॉर्डिंग इसको जो आपको ऐड करना है वो कर सकते हो। इसमें आप चिकन मटन जो भी ऐड करना है, प्रॉन्स आप कर सकते हो। उसके बाद जो है हमने डाल दिया है चावल और इसको हम टॉस करेंगे इस तरीके से। तो उसके बाद जो है हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक डालेंगे स्वाद अनुसार। उसके बाद इसमें जाएगा वाइट पेपर और उसके बाद जो है इसमें जाएगा सॉस। तो सॉस में हम इसमें डालेंगे, तो इसको जो है हम टॉस करेंगे सबसे पहले। तो सॉस में हमें इसमें कुछ ज़्यादा कुछ नहीं डालना है। हम सबसे पहले डालेंगे थोड़ा सा विनेगर। उसके बाद जो है हम इसमें डालेंगे वो ग्रीन चिली सॉस। उसके बाद जो है हम इसमें डालेंगे डार्क सोया सॉस और उसके बाद जो है हम इसमें थोड़ा सा डालेंगे मैगी सीजनिंग। तो ये जो है हमारा फ्राई राइस तैयार हो चुका है। उसके बाद जो है हमने जो अंडे का ऑमलेट बनाया था उसको भी हम इसके ऊपर डालेंगे।
उसके बाद जो है हमें इस तरीके से स्प्रिंग ऑनियन वगैरह डाल सकते हो, वो आपकी मर्ज़ी है, आप स्किप भी कर सकते हो और अगर आपको अच्छा लगता है तो आप इसमें ऐड कर सकते हो। तो ये हमारा मिक्स मीट फ्राई राइस बनकर तैयार हो चुका है। अब हम इसको सर्व कर देंगे एक प्लेटर में। तो इस तरीके से हमने इसको सर्व कर दिया है। अब इसके ऊपर जो है थोड़ा सा गार्निशिंग कर लेंगे स्प्रिंग ऑनियन की। तो ये जो है हमारा तैयार हो चुका है। इसको आप चिली चिकन ग्रेवी के साथ, मंचूरियन के साथ, आप अपने जो आपका अच्छा लगता है उसके अकॉर्डिंग आप इसको उसके साथ ले सकते हो। आप इसको ऐसे भी ले सकते हो बिना ग्रेवी का भी। तो आज के लिए इतना ही।